स्वागत है दोस्तों आपका IT study team पर। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं MP patwari previous paper लेकर आए हैं दोस्तों हम आपके लिए। मध्यप्रदेश पटवारी के पेपर में बार बार पूछे जाने वाले क्वेश्चन है दोस्तों ये, जो कि हम आपको पिछली वीडियो में करवा चुके हैं। एमपीजी के मैथ, ग्रामीण अर्थव्यवस्था एवं पंचायती राज व्यवस्था और कंप्यूटर का, ठीक है, और हिंदी का भी हमने आपको करवा दिया है। इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ कंप्यूटर के 20 क्वेश्चन, जो कि दोस्तों प्रीवियस पेपर है, ठीक है। यदि दोस्तों आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, बेल आइकन को प्रेस करना ताकि आपको अगली वीडियो का नोटिफिकेशन भी मिल सके। और मैंने आपको कंप्यूटर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, कंप्यूटर के आईएमपी क्वेश्चन भी करवा दी हैं दोस्तों, लगभग डेढ़ सौ क्वेश्चन है। यदि आपने वो नहीं किए हैं तो उनको भी कर लीजिएगा, उनकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहाँ जाकर देख सकते हो। ये MP patwari और सीपीसीटी के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, सीपीसीटी के लिए आप उन सभी को अच्छे से पढ़ लीजिएगा। और मैं आपको इम्पोर्टेंट क्वेश्चन अगली वीडियो में बताऊंगी, इस वीडियो में प्रीवियस पेपर सॉल्व करेंगे, ठीक है। पहला क्वेश्चन है, ओएस का पूर्ण रूप है, ओएस का पूर्ण रूप है। ऑप्शन दिए गए हैं operating solution, open system, operating stand, operating system. OS का फुल फॉर्म होता है दोस्तों ऑपरेटिंग सिस्टम, ठीक है, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस पीढ़ी ने वैक्यूम ट्यूब का उपयोग किया था? तो प्रथम पीढ़ी, तृतीय पीढ़ी, चतुर्थ पीढ़ी, पंचम पीढ़ी। इसमें से आपका राइट आंसर हो जाएगा प्रथम पीढ़ी, यानी फर्स्ट जनरेशन में वैक्यूम ट्यूब यानी निर्वात नली का प्रयोग किया गया था। और अगला क्वेश्चन दिया गया है, अगला क्वेश्चन है, एक कंप्यूटर या एक सिस्टम में डेटा तक अनधिकृत एक्सेस प्राप्त करने की गतिविधि कहलाती है। ऑप्शन दिए गए हैं वायरस हमला, जालसाजी, हैकिंग, फिशिंग। तो इसमें से राइट आंसर हो जाएगा आपका हैकिंग, ठीक है, इसमें हैकिंग इसका राइट आंसर हो जाएगा। I hope आप सभी लोगों को ये अच्छे से समझ में आ रहा होगा दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, कितने बिट एक बाइट को बनाते हैं? तो ऑप्शन दिए गए हैं आठ, बत्तीस, चौंसठ, दस सौ चौबीस। तो इसमें से राइट आंसर हो जाएगा आपका आठ, ठीक है। अगला क्वेश्चन दिया गया है, एम एस एक्सेल 2007 में कुंजी एक सरल सेल, कुंजी एक सेल कमांड को शामिल या संपादित करती है। तो इसमें ऑप्शन दिए गए हैं shift plus F three, shift plus F two, shift plus F ten, shift plus F twelve. तो इसमें से राइट आंसर हो जाएगा आपका शिफ्ट प्लस एफ टू, ठीक है, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है एम एस वर्ड 2007 में एक टेक्स्ट का लिखने का स्टाइल और आकार सेटिंग के द्वारा परिवर्तित किया जा सकता है। ऑप्शन दिए गए हैं font, style, design, theme one. इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका फॉन्ट। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, आउटलुक में अटैचमेंट को अटैच करने के लिए किस बटन का प्रयोग किया जाता है? ये आपको साइन दी गए, इनको आप पहचान सकते हो। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका फर्स्ट वाला, ए वाला। ठीक है, अगला क्वेश्चन दिया गया है, अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन इंटरनेट कनेक्टिविटी का एक वायरलेस रूप है? Dial up, D L S, cable internet access, three G या फोर जी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका थ्री जी या फोर जी। ठीक है, थ्री जी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया गया है, कंप्यूटर को स्विच ऑफ करने के लिए किस कमांड का उपयोग नहीं किया जाता है? क्या कहा है? नहीं किया जाता है। तो क्वेश्चन है, कंप्यूटर को स्विच ऑफ करने के लिए किस कमांड का उपयोग नहीं किया जाता है? नहीं किया जाता है पूछा है। ऑप्शन में दिया गया है turn off, shut down, log off, hibernate. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका लॉग ऑफ। ठीक है, ये राइट आंसर हो जाएगा इसका। और अगला क्वेश्चन दिया गया है, अगला क्वेश्चन है, कुंजी कंट्रोल प्लस आई इसके लिए प्रयुक्त की जाती है। ये इसके लिए क्या प्रयुक्त की जाती है? ऑप्शन में दिया गया है फॉन्ट साइज बढ़ाने, एक लाइन ब्रेक इंसर्ट करने, यह संकेत करने के लिए कि टेक्स्ट होल्ड होना चाहिए, सिलेक्ट किए गए टेक्स्ट को इटालिक करने के लिए। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका सिलेक्ट किए गए टेक्स्ट को इटालिक करने के लिए, सिलेक्ट किए गए टेक्स्ट को इटैलिक करने के लिए। ठीक है, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया गया है, निम्नलिखित में से एम एस एक्सेल 2007 के लिए वर्कशीट के बारे में कौन सा कथन गलत है? कौन सा कथन गलत है? ऑप्शन दिए गए हैं, सीट टैब्स रंगीन हो सकती है, कुछ चित्र को एक सीट के बैकग्राउंड के लिए बैकग्राउंड के रूप में इस्तेमाल किया जा सकता है। अगला ऑप्शन है, आप स्तंभ की इतनी चौड़ाई सेट कर सकते हैं जो टेक्स्ट की मात्रा के लिए स्वतः फिट हो। अगला है, पंक्ति की चौड़ाई को विशेष रूप से मैनुअली या ऑटोमेटिकली फिट किया जा सकता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पंक्ति की चौड़ाई को विशेष रूप से मैनुअली या ऑटोमेटिकली फिट किया जा सकता है। ठीक है, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, इंटरनेट की एक प्रणाली है।
software bundles, web page, website, interconnected networks. यह इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया गया है, एम एस एक्सेल 2007 में वर्तनी यानी स्पेलिंग की जांच करने के लिए किस टूल्स का उपयोग किया जाता है? ऑप्शन दिए गए हैं research, words counts, set language और अगला ऑप्शन है स्पेलिंग ग्रामर। इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका स्पेलिंग एवं ग्रामर। यहाँ पे स्पेलिंग होगा, ठीक है, या ग्रामर। अगला क्वेश्चन है, कैपलॉक और नम्स लॉक कुंजियाँ कहलाती हैं। ऑप्शन दिया गया है न्यूमेरिक कुंजी, न्यूमेरिक कुंजियाँ कहलाती हैं, अल्फा न्यूमेरिक कुंजियाँ, टॉगल कुंजियाँ, स्पेशल पर्पस कुंजियाँ। तो इसमें से राइट आंसर हो जाएगा आपका टॉगल कुंजियाँ। यह इसका राइट आंसर हो जाएगा टॉगल कुंजियाँ, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, कंप्यूटर के स्पीकर या हेडफोन किस प्रकार की डिवाइस है? Input device, software, storage, output device. तो इसमें से आपका राइट आंसर हो जाएगा आउटपुट डिवाइस। कैसी डिवाइस है? आउटपुट डिवाइस है। यह इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निजी कंप्यूटर को निम्न के निर्माण के लिए एक साथ जोड़ा जाता है। Server, super computer, network, enterprise. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका नेटवर्क, ठीक है, नेटवर्क इसका राइट आंसर हो जाएगा नेटवर्क। अगला क्वेश्चन है, कैबिनेट में रहता है और कंप्यूटर के सभी भागों को जोड़ता है। कौन जोड़ता है? ऑप्शन दिए CPU, motherboard, monitor, UPS. UPS. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका मदरबोर्ड, ठीक है, मदरबोर्ड जोड़ता है। अगला क्वेश्चन है, एम एस एक्सेल में रवि, सोम यानी संडे, मंडे, ट्यूसडे आदि का उदाहरण है। ऑप्शन दिए गए हैं सीरीज, ऑप्शन दिए गए हैं सीरीज, इक्वेशन, फंक्शन, फॉर्मूला। तो इसमें से आपका राइट आंसर हो जाएगा सीरीज, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, एम एस एक्सेल में सातवीं रो और सातवीं कॉलम का सेल एड्रेस है। ऑप्शन दिए गए हैं F seven, G seven, H seven, E seven. तो इसमें से आपका राइट आंसर हो जाएगा जी सेवन, ठीक है जी, इसका राइट आंसर हो जाएगा जी सेवन। लास्ट क्वेश्चन है, असेंबली लैंग्वेज निम्न होती है। ऑप्शन दिए गए हैं machine language, high level programming language, low level programming language, computers की असेंबलिंग, असेंबलिंग के लिए लैंग्वेज। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका लो लेवल की प्रोग्रामिंग लैंग्वेज। तो यह इसका राइट आंसर हो जाएगा लो लेवल की प्रोग्रामिंग लैंग्वेज, ठीक है। आई होप आप सभी लोगों को ये समझ में आ गया होगा दोस्तों। यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आपको अगली वीडियो का नोटिफिकेशन भी मिल सके। और यदि दोस्तों आपने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं देखे तो उनकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप वहाँ जाकर देख सकते हो। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।